Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Datamatics की ओर से सितंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। आज इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। लेफ्ट साइड में स्टैंडअलोन, राइट साइड में कंसोलिडेटेड, नंबर करोड़ में है। हम लोग पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे। इनकम है 386 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 400 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 353 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 327.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 333 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 301 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है इनकम के अकॉर्डिंग, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 58.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 67.2 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 51.5 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। लेकिन नेट प्रॉफिट 48.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 54.6 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 39 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ईपीएस 8.36 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो गाइज कंपनी का रिजल्ट अगर देखिएगा तो कंसोलिडेटेड एवरेज पेश किया, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम प्रॉफिट में डाउन है। वहीं स्टैंडअलोन कवर करें, इनकम है 192 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 192.8 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 184 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है लगभग 75 लैक्स का, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। वहीं एक्सपेंसेस हुआ है 156 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 162 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 152 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंसेस बहुत कम हुआ है, ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस इंक्रीज किया। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 35.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 30.7 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 31 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया, जबकि स्टैंड कंसोलिडेटेड की क्वार्टर ऑन क्वार्टर के प्रॉफिट में डाउन था, क्योंकि एक्सपेंसेस भी डाउन था और इनकम भी डाउन था। वहीं अगर हम लोग इसका नेट प्रॉफिट बात करें तो कंपनी का नेट प्रॉफिट है 30 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 23 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 24 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। ईपीएस 5.09 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। वहीं अगर हम सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें तो digital operation, digital experiences, digital technologies, इन तीनों से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, जो कि एवरेज देखने को मिल रहा है। उतना अच्छा रिजल्ट पेश नहीं किया, एवरेज रिजल्ट पेश किया है। तो अब हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then.